ओम सिरी गनीशा नमदोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक सुवागत हैं दोस्तो आज एकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 जनवरी रवीवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन च स्वास्त की महत्पापूना जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिस से आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लो जिटेव रहने वाला हैं दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग ब होते हुए आज आपको प्रातीत होंगे साथिसाथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजदी की रिष्टेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व् ना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिले तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्चवी अपनी पढ़ाही की और एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपूर्ण निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकारतमक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्वपूर्ण कारे को निबटाने म अपनी आज आप पूरी उर्जा लगें आपके प्रियास अवस्से ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती हस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आज आप निर्णे ले भावुकता में आकर आपके निर्णे गलत हो सकते हैं शेर मार्केट और रिस्क संबंदित कारों में आपके लिए लाबदाएक परिस्तितियां आज उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक इस्तियां आज तनाव पूर्ण हो सकती है परिवार में एक दूसरे के साथ ताल मेल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती है किसी तरह के मन में भाव उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती है परंतु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलू पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रित रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सयम रखें साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवश्चक हैं कोई बाहरी व्यक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं साफधान रहीं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद आज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरण रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाई के संबंद ठीक रहेंगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ताज आँगी दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवज से ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच छित्र में आपकी निगरानी अती आवशक है क्यो कि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा कारेच छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवशकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविदियों को नजर अंदाज ना करें आपकी पीट पीछे आपको कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिस कर सक सकता है साजेदारी के विवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अति आवशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कारेच को करने से बचें क्योंकि इसका दुस प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पड़ सकता है साते साते किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप न रहेगा दोस्तो साते सात कारेचित्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्तितियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान्य बना कर रखें दोस्तो साती सात आज का दिन मार्केटिंग सम्मदित कार रहें और बाहरी गति विडियों में व्यतित होगा नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको एशिडिटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खान पान में आपको शैयम बना कर रखने की आवशक्ता है दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा आदिशे निर्वत्र होने के बाद आदित्य हिर्देश रोत का पाठ अवश्य करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरेदेव की विशेश कृपया आपको प्राप्त होगी जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत होगा और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्य बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शुरेदेव का सिरबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंस बोक्स में जै शुरेदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद